नमस्कार दोस्तों हमारे चनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज बात करेंगे मायावती की मायावती बहुजयन समाज पार्टी की राश्ट्री अध्यक्ष है और उत्तर प्रदेश में एक राजनेतिक इनकी हैसियत है मायावती सुरू की दिनों में दिल्ली में एक सिचिका थी और इंडियन एड्मिनिस्ट्रेशन सर्विशिस की तयारी कर रही थी यानि आईएस बनने का इनका सपना था उसी टाइम 1977 में कांसी राम चिनकी मुलाकात हुई उस समय कांसी राम एक संगठन बना रहे थे जो राजनेतिक तवर पे दलितों को सोशितों को और बंचितों को उनका अधिकार दिला सके उस संगठन के लिए कांसी राम काम करते हुए जब मायावती से मिले 1977 में तो उनसे काफी प्रहावित हुए उनकी बात चेत उनके बात बोलने का तरीका उनकी सोच समझ सा उन सवरे चीजों से प्रहावित होके कांसी राम उनको राजनीत में लाने के लिए काफी प्रयास कि मायावती ने अपनी इच्छा जाता है कि मुझे IS बनना मुझे राजनीत में कोई रूची नहीं है लेकिन कांसी राम उनको उस समय एक बात ऐसी बताई बोले कि मैं तुमको इतना बना नेता बना दूँगा कि तुम्हारी बात का पालन करने के लिए IS और PCS लोगों की लाइन लगी रहेगी इन सारी चीजों से प्रभावित हो करके मायावती राजनीत की तरफ रुप किया और 1984 में बहुझे समाज पार्टी के गठन होने के बाद मायावती बहुझे समाज पार्टी की सक्रिय मेंबर के रूप में काम करना चालू किया कांसी राम की मायावती बहुत ही करीबी थी उनसे काफी प्रभावित थी उसके बाद 84 में पार्टी बनने के बाल मायावती को उत्तर प्रदेश में चार बार मुख्यमंत्री बनने का मौका मिला सुरुवात के दवरों में बहुजें समाज पार्टी का एक नारा हुआ करता था जो बहुत उसमें प्रचलित था बहुत बिरोधाभासी था वो नारा था तिलक तराजु और तलवार उनको मारो जूते चार इस नारे के साथ मायावती और कांसी राम दलितों को राजनैतिक त मायावती पहली बार 3.1995 से 18 टूबर 1995 यानि 4 महीने तक मुख मंत्री रही दूसरी बार 21 मार्च 1997 से 20 सितंबर 1997 लगवग 6 महीने मुख मंत्री रही तीसरी बार 3 माई 2002 से 26 अगर्स 2003 तक लगवग 16 महीने मुख मंत्री थी चौथी और अंतिम बार 2007 से 2012 तक 5 साल तक मायावती ने कम्प्लीट अपना कारेकाल पूरा दिया था 1905 में जब मायावती पहली बार मुख मंत्री बनी तो ये देश में कोई भी मुख मंत्री जो धनित महीला मुख मंत्री बनने वाली ये पहली आउरत थी इनके मुख मंत्री बनने पे पीबी नर्सिंभाराओं ने उस समय कहा था कि लोग तंत्र में ये एक सूरज का उद्य है यानि ये पूरे देश के लिए एक ऐसी इस्तिती थी जो उसके पहले कभी पैदा ही नहीं हुई थी अब उसी 2007 से 2012 के कारेकाल में एक चुनाव हुआ था 2009 में लोगसभा का चुनाव उस लोगसभा के चुनाव में बहुजन समाज पार्टी 27.42 यानि 27.42 प्रतिसत ओट लेकर के उत्तर प्रदेश में मत प्रतिसत के हिसाब से सबसे बड़ी पार्टी थी और बहुजन समाज पार्टी उस चुनाव में 20 सीटों पर काम्याभी हासिल गी थी उस चुनाव में मायावती का या बहुजन समाज पार्टी का मुख नारा था कि हाथी नहीं गड़ेस है ब्रह्मा विशुनु महेस है चुकि बहुजन समाज पार्टी का चुनाव चिन हाथी है तो उसको उस समय हाथी नहीं गडेश है ब्रह्मा विश्रू महेश है का नारा दिया गया था और आपको बता देए कि उस चुनाव में 2007 और 2009 वाले चुनाव में ब्रह्मध एक बहुजय समाज पार्टी के साथ थे सायद उसी से प्रभावित हो कि नारे को गढ़ा गया था मायवति की कुछ लेकनिये कार्यं हैं अपने मुखमंत्री के काल okay कालमे उसको देखते हैं मुखमंतरी का ग्रेंटनौिलेडΙ ख्रम्र कराये बहुत बहुत यमुन एक्सप्रेश वे गंगा एक्सप्रेश वे ताज करी डोड जिसको ताज गलियारा की नाम से जानती है काफी विवादित भी रहा इसको लेकर के माया उतिक उपर बहुत सारे आरोफ भी लगे गोटा लेके बहुत सारे गार्डन बहुत सारे उनके मूर्ती का निर्मार माया उति जी ने कराया इसका भी विरोद राजनेतिक तौर पर बहुत सारे लोग करते रहें अबेतकर्गाओं का चेल उस समय जिस गाओं को अबेतकर गाओं मान लिया जाता था। उस गाओं की नसीब Unterstützung खुल जाती थी। कैसे। उस गाओं में school, WOW, विवाजनेति के साथ होता है कुछ अच्छा होता है कुछ खराब होता है विपक्ष का तो काम नहीं अच्छा करो तो भी खराब करो तो खराब है तो माया ओती जी के कुछ विवादित नेड़े रहे हैं उसको एक बार देखते हैं मायावती जी ने प्राइविट नौकरियों में आरच्छन का प्राविधान लाने का प्रस्ताव रखा था और प्रमोसर में भी आरच्छन की मांग की थी बाद में मामला सुप्रीम पूर्ड में गया जहां पर सुप्रीम पूर्ड इसको खारिज कर दिया उसके बाद उत्तर प्रदेश को चार राजयों में बाटने के लिए मायवती ने 2007 में 2008 में और 2009 में तत कालीन परधान मंत्री मनमोहन सिंग जी को पत्र लिखा था तो मनमोहन सिंग कितने एक्टिव थे एक कारणा तो मुश्किल है बाकी काम तो होते नहीं थे तो एक राजय को चार राजय में बाटना है तो काम मनमोहन सिंग कितना जल्दी करते यह सोचनी की बात है उन राजयों में एक राजय पुरवांचल होता दूसरा आवध होता तिस इसमें इनको पोलियों उन्मुलयन में योगदान के लिए डबलू यक्चो और कुछ और संगठोनों ने मिलके पाल हैरिस फेलो यवाट दिया था इसके बाद एक सजन पतरकार इनके की करीबी थे इनको बहुत हालो करते थे इनके ओपर एक किताब creation ने हैि बहुत अच्छे से समझना है तो आप इस किताब को जरूर पढ़िए इस किताब का नाम है आईरन लेडि कुमारी वहजाओटी तो इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद दोस्तों अगर यह वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, सेयर करें, सब्सक्राइब करें और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में